इंटर्मीडियट का एक्जाम खत्म होते ही युवाओं के मन में कॉलेज जाने का एकसाइटमेंट शुरू हो जाता है स्कूल के तोर तरीकों से अलग कॉलेज की दुनिया का अलग ही मोहौल होता है लेकिन मन में एक डर भी सताता है कॉलेज में होने वाली रैगिंग का की तरफ जा रहे हैं ये वीडियो है कानपूर के गणेश शंकर विद्यार थी मेडिकल कॉलेज का इस वीडियो में साल 2022 के MBBS पैरा Q2 बैज के नए छात्र नजर आ रहे हैं हाला कि कॉलेज प्रशाशन इस बात से इंकार कर रहा है लेकिन मुद्दा ये है कि कॉलेज और हॉस्टल से आज भी रागिंग क्यों खत्म नहीं हो पा रही है जबकि सुप्रेम कोट ने साल 2001 में रागिंग को पूरी तरह से बैन कर दिया है आज भी चोरी छुपे सेनियर्स अपने जूनियर्स की रागिंग ले ही लेते हैं कि कॉलेज के हॉस्टल में रहने वाले युवाउं की रागिंग तो, ज़रूर ही होती है येकंकही प्रथा की तरह साल दर साल चलती आ रहीwort बॉइस होस्टल की बात की जाए तो हालात ऐसे हैं कि कुछ-कुछ गर्ल्स होस्टल में भी रागिंग की घटनाएं बहुत आम है सामाने ता रागिंग का उद्देश जूनियर स्टूजेंस के साथ सीनियर का परिचय और हलका फुलका मनरंचन होता है लेकिन धीरे-धीरे ये नए छात्रों का शोशन करने का तरीका बन चुका है कभी-कभी तो रागिंग के नाम पर छात्रों के साथ ऐसा व्यवहार किया जाता है कि वो दोबारा कॉलेज जाने की हिम्मत ही नहीं जटा पाते दीरे दीरे नए छात्रों का शोशन बढ़ने से सुप्रीम कोट ने इस मामले को संग्यान में लिया और इसे पूरी तरह से बैन कर दिया लेकिन आज भी छात्रों में जागरुपता की कमी के कारण कॉलेज में उनका शोशन हो जाता है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रागिंग होने पर दंड की क्या प्रावधान है और कहां शिकायत करनी होती है तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि रागिंग होने पर शिकायत कहां की जाती है रागिंग होने पर शिकायत दर्श करने के लिए आप anti-ragging help line number पर call कर सकते हैं anti-ragging help line number है 1800-180-5522 इसके अलावा आप email करके भी शिकायत कर सकते हैं इसके लिए email id है helpline at the rate anti-ragging.in इसके अलावा आप anti-ragging website www.anti-ragging.in पर भी शिकायत कर सकते हैं आई आगे जानते हैं कि शिकायत करने पर इन्हें क्या सजा मिल सकती है? UGC स्पस्ट कहता है कि अगर college ragging के शिकायत करने वाले छात्र की मदद नहीं करता है तो PD छात्र नी संकोच होकर UGC में शिकायत कर सकते हैं दोशियों पर ragging regulation act के तहट कारवाही की जाएगी किसी भी college में ragging का एक बड़ा प्रावधान है ragging का दोश थाबित होने पर छात्रों को सजा मिलने के साथ साथ संबंधित college पर भी कारवाही की जा सकती है तो आज की वीडियो में वस इतना ही फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए देखते रहें और करते रहें बातें यूपी की